What's up everybody, welcome back to another new video. और आज के इस वीडियो में हम लोग वन पीस के एपिसोड नंबर 58 को हिंदी में एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो अभी और ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं इस इंट्रो के बाद।
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
तो इस एपिसोड के स्टार्टिंग में हम लोग देखते हैं कि सारे के सारे स्ट्रॉ हैट क्रू जो फ्लोर है वो टूट के उसके अंदर चले जाते हैं, उस बिल्डिंग के अंदर चले जाते हैं। और वहाँ पर जाने के बाद सब लोग देखते हैं कि चारों तरफ सीलिंग में बहुत सारे डिज़ाइन है, बहुत सारे नक्शे हैं, कुछ पिक्चर्स है, लेकिन किसी को भी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता है। लूफी को थोड़ी देर बाद दिखता है कि ऊपर से एक तस्वीर टूट के नीचे गिरा हुआ है और ये जो पिक्चर्स है ये बहुत ही बड़े बड़े साइज़ में है, एक ड्रैगन का पिक्चर नीचे गिरा हुआ है। तो सब लोग कहते हैं कि ये क्या है, हम लोगों को क्या बताना चाहता है। तो जो नामी है वो अच्छी तरीके से देखती है और देखने के बाद कहती है कि लगता है मुझे कुछ समझ में आ रहा है। हम लोग दूसरी तरफ देखते हैं एपिस और उसब को, दोनों ही झगड़ रहे हैं। जो एपिस है वो कहती है कि लगता है यही जो लॉस्ट आइलैंड है वो है, लेकिन जो उसब है वो कहता है कि मुझे नहीं लगता क्योंकि हम लोगों ने कोई भी ड्रैगन को नहीं देखा। तो जो नामी होती है वो उन दोनों को रोके कहती है कि मुझे भी नहीं लगता कि ये ड्रैगन्स डेन है, ये लॉस्ट आइलैंड है। तो जो लूफी है वो कहता है कि तुम्हें ऐसा क्यों लगता है। तो जो नामी है वो कहती है कि ऊपर की तरफ देखो, ऊपर जो ये पिक्चर है, जो तस्वीर है, ये कोई आम पिक्चर नहीं है, ये मैप है लॉस्ट आइलैंड का। तो सब लोग कहते हैं कि क्या तुम्हें समझ में आ रहा है। तो जो नामी कहती है कि देखो ये जो आइलैंड है उसमें हम लोग अभी है, तो यहाँ पर ड्रैगन के पिक्चर है कि ड्रैगन उड़ के जा रहे हैं और यहाँ पर साइड में जो लोग हैं ये सारे के सारे एंसेस्टर है एपिस के, मतलब एपिस के पूर्वज यहाँ पर रहते थे। लेकिन ये जो लॉस्ट आइलैंड है वो नहीं है क्योंकि यहाँ पर ड्रैगन का कोई नामो निशान नहीं है। यहाँ पर ऐसे पिक्चर किया हुआ है कि ड्रैगन इस सिटी के ऊपर से उड़ते हुए जाते थे। तो इस सिटी के जो लोग थे वो लोग ड्रैगन को एज ए गार्डियन डिएटी मानते थे, ड्रैगन का पूजा करते थे, एज ए गॉड मानते थे, लेकिन ड्रैगन यहाँ पर रुकते नहीं थे। तो जो उसप है वो कहता है कि तो ड्रैगन का नेस्ट कहाँ पर है। तो जोरो कहता है कि पिक्चरों में देखो जहाँ पर सारे के सारे ड्रैगन रेस्ट कर रहे हैं वही ड्रैगन का डेन होगा, वही लॉस्ट आइलैंड होगा। तो जो नामी है वो कहती है कि हाँ जोरो ने बिल्कुल सही कहा, कहाँ पर ये ड्रैगन का डेन है वो लोग देख रहे हैं जो वारशिप आइलैंड है वहाँ पर ही ड्रैगन का डेन है, वही लॉस्ट आइलैंड है। तो सब लोग कहते हैं कि लेकिन वारशिप आइलैंड पे तो हम लोगों को लॉस्ट आइलैंड मिला ही नहीं, तो हम लोगों को अभी कैसे मिलेगा। तो जो सांजी है वो कहता है कि मुझे लगता है कि लॉस्ट आइलैंड वहाँ पर ही है क्योंकि नामी कभी भी गलत नहीं हो सकती, लॉस्ट आइलैंड वहाँ पर ही है, हम लोगों को ढूंढना पड़ेगा। तो नामी उसके बाद एक और थ्योरी देती है और कहती है कि लगता है लॉस्ट आइलैंड समुद्र के नीचे चला गया है इसलिए हम लोग को नहीं मिल रहा। तो ये सब कुछ सुनने के बाद जो एपिस होती है वो दौड़ते हुए उस ड्रैगन के पास जाती है और कहती है कि रियूजी तुम याद करने की कोशिश करो, हम लोग को याद करना पड़ेगा कि तुम्हारा ड्रैगन का डेन कहाँ पर है, लॉस्ट आइलैंड कहाँ पर है। और उसके बाद जो ड्रैगन है वो उसके सर में बहुत ज़्यादा जोर देता है और तभी हम लोग देखते हैं कि उस घर में कुछ पक्षियाँ घुस गए हैं और वो पक्षियाँ वो जो नक्शा है उसके ऊपर से उड़ रहे थे और उसे देखने के बाद इस ड्रैगन को कुछ रियलाइजेशन होता है और उसे याद आता है कि जब वो यंग था वो इसी आइलैंड के ऊपर उड़ते हुए जाता था अपने साथियों के साथ, लेकिन इतने दिनों के बाद वो बूढ़ा हो चुका है, उसका मेमोरी भी बहुत ज़्यादा फजी हो चुका है, इसलिए उसे याद नहीं। लेकिन अभी याद आता है कि इस सिटी के ऊपर से उड़ते हुए जाके वो एक दूसरे आइलैंड पे जाता था जिसका नाम है वार्शिप आइलैंड, और वहीं पर ही उन लोगों का ड्रैगन का डेन है, मतलब घर है। और ये सब कुछ जो रियूजी जो ड्रैगन है वो उस लड़की एपिस को बताती है, लेकिन एपिस कुछ बोलने से पहले ही जो लूफी है उसे समझ में आ जाता है। और लूफी कहता है कि इसका मतलब ये सब कुछ सही है, ड्रैगन का घर उस वार्शिप आइलैंड पे ही है। तो जो एपिस है वो कहती है कि तुम्हें कैसे पता चला? लूफी कहता है कि बस मुझे ऐसे ही पता चला, मेरे पास कोई ऐसा पावर नहीं है, लेकिन मुझे समझ में आ गया। तो उसके अगले सीन में हम लोग जोरो को देखते हैं, देखते हैं कि जोरो बहुत ज़्यादा कॉशियस हो गया है, वो अपने स्वॉर्ड को निकाल लेता है। जो नामी है वो कहती है कि क्या हो रहा है, तो जोरो कहता है कि कोई ब्लड लस्ट इम्यून कर रहा है। और तभी हम लोग देखते हैं कि वहाँ पर एरिक पहुँच चुका है और वो कहता है कि मैंने सब कुछ सुन लिया है और मुझे लगता है कि मुझे अब लॉस्ट आइलैंड की कोई भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि लॉस्ट आइलैंड समुद्र के नीचे है, तो मैं इस ड्रैगन को ले लूँगा, चुपचाप उस ड्रैगन को मेरे हवाले कर दो। लेकिन कोई भी नहीं देता, सब लोग कहते हैं कि हम लोग नहीं देंगे। तो जो जोरो है वो कहता है कि लूफी मुझे इसे संभालने दो, मैं उसको देखूंगा और तुम लोग इस ड्रैगन को लेके बाहर से बाहर निकालो। तो सब लोग कहते हैं कि यहाँ से बाहर कैसे निकलेंगे, यहाँ पर तो दरवाज़ा भी नहीं है। जो लूफी है वो कहता है कि दरवाज़ा नहीं है तो क्या हुआ, हम लोग दरवाज़ा बना लेंगे। और लूफी दो स्टेप पीछे लेता है और उसके बाद वो पूरी तेज़ी से दौड़ते हुए दीवार की तरफ आता है और जाने के बाद दीवार को अपने सर से मार देता है, लेकिन दीवार को कुछ नहीं होता, वो ही नीचे गिर जाता है। और वो कहता है कि मुझे तो लगा था कि मैं इस दीवार को ही तोड़ दूंगा, लेकिन क्या हुआ। वहाँ पर उसके जो क्रूमेट है सब लोग कहते हैं कि अरे अरे भाई तू क्या कर रहा है। लेकिन उसके बाद हम लोग देखते हैं कि लूफी ने जिस दीवार को अपने सर से मारा था उस दीवार को तो कुछ नहीं होता, लेकिन उसके साइड में जो दीवार है वो टूट जाता है। लूफी कहता है कि देखा काम बन गया, तो सब लोग कहते हैं कि हाँ काम बन गया। और इसे देखने के बाद ऊपर जो एरिक है वो ऊपर से नीचे की तरफ कूद जाता है, लेकिन नीचे हमारा जोरो खड़ा होता है। तो जोरो के साथ जो एरिक है उसका फाइट स्टार्ट हो जाता है। लेकिन उसके बाद भी हम लोग लूफी को देखते हैं वो नीचे गिरा हुआ जो पेंटिंग है उसे देख रहा है और उसके बाद ऊपर की तरफ देख रहा है। तो जो जोरो है वो कहता है कि अरे यहाँ से बाहर निकल, मैं इसको संभालूंगा, मैं कब तक इसको पकड़ के रखूंगा, तुम लोग निकलो यहाँ से। तो हम लोग देखते हैं कि जो लूफी है वो उस कार्ट को लेके, उस ड्रैगन को लेके और सब लोगों को लेके वहां से चला जाता है। तो लूफी जहाँ पर कूदता है नीचे कुछ भी नहीं होता, सब लोग कहते हैं कि हम लोग तो मरने वाले हैं, लेकिन वहाँ पर नीचे एक पेड़ की बहुत ही पुरानी मोटी शाखा है और उसके ऊपर लूफी लैंड करता है। और उसके बाद हम लोग देखते हैं कि जो कार्ट है वो शाखा के ऊपर से नीचे की तरफ बहुत ही तेज़ी से जा रहा है और लूफी तो हंस रहा है, कहता है कि बहुत मज़ा आ रहा है, ये तो बहुत ही तेज़ है।
सब लोग कहते हैं कि हम लोग मरने वाले हैं। और ये सीन देख के मुझे ऐसा लग रहा था कि ओडा ने यहाँ पर रोलर कोस्टर राइड का बंदोबस्त किया है और ये वाला सीन भी यहाँ पर कट हो जाता है। उसके अगले ही सीन में हम लोग जोरो के साथ एरिक का फाइट देखते हैं। जो एरिक है वो कहता है कि जोरो तुम पछताओगे, तुम मेरा रास्ता रोक रहे हो। तो जोरो कहता है कि तुम घंटा कुछ कर नहीं पाओगे। और उसके बाद हम लोग एरिक को देखते हैं, एरिक दो तीन स्लैश अटैक मारता है। जो जोरो है वो उसके स्लैश अटैक को अवॉइड करता है, लेकिन जो स्लैश अटैक है उससे जोरो के पीछे जो पत्थर है वो दो हिस्सों में कट जाता है और ये बहुत ही बड़ा एक खतरनाक अटैक है। तो जोरो कहता है कि क्या था भाई ये अटैक। और उतने में जो एरिक है वो वहाँ से भाग जाता है और कहता है कि तुम्हारे ऊपर खर्च करने वाला टाइम मेरे पास नहीं है, मुझे उस ड्रैगन को पकड़ना पड़ेगा। और ये बोल के वो ऊपर से जंप कर जाता है और उसके पीछे पीछे जोरो भी जंप कर जाता है और कहता है कि I hope कि वो लोग सही सलामत है। और उसके अगले सीन में हम लोग लूफी और उस कार्ट को देखते हैं। हम लोग देखते हैं कि लूफी रिडिकुलस स्पीड में नीचे की तरफ जा रहे हैं। सब लोग डरे हुए हैं, सब लोग कहते हैं कि लूफी कुछ करो, सामने बिल्डिंग आ रहा है। तो लूफी कहता है कि कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। तो हम लोग देखते हैं कि लूफी का जो कार्ट है उस बिल्डिंग को तोड़ फोड़ के उसके ऊपर से ही जा रहा है और जो बड़े बड़े पत्थर आता है उसको लूफी तोड़ रहा है। तो जो एपिस है वो कहती है कि जोरो ठीक होगा क्या, वो बंदा बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, उसमें डेविल फ्रूट का भी पावर है। तो जो लूफी है वो कहता है कि हाँ वो ठीक होगा। तो जो एपिस है वो कहती है कि मुझे लगता नहीं कि जोरो ने कोई डेविल फ्रूट खाया है। तो जो लूफी है कहता है कि नहीं, जोरो ने कोई भी डेविल फ्रूट नहीं खाया है, लेकिन वो बंदा जोरो को कुछ भी नहीं कर पाएगा। तो जो एपिस है वो कहता है कि तुम इतना ज़्यादा श्योर कैसे हो? तो लूफी कहता है कि हाँ मैं अपने दोस्तों के ऊपर पूरी तरीके से श्योर हूँ। और उतने में ही बात करते करते उन लोगों के कार्ट के सामने एक घर आ जाता है, लेकिन वो लूफी तोड़ देता है और तोड़ फोड़ के उसके ऊपर से उन लोगों का कार्ट जा रहा है बहुत ही तेज़ी से। और उसके अगले सीन में हम लोग एरिक को देखते हैं। एरिक एक दूर जगह पे आ चुका है और वहाँ से वो देखता है कि सामने की तरफ तोड़ फोड़ मच रहा है और उसे समझ में आ जाता है कि वो ड्रैगन वहीं पर ही है। लेकिन जब वो उस ड्रैगन को पकड़ने जाने ही वाला होता है, जोरो उसके सामने आ जाता है और कहता है कि मैंने तेरे को कहा था ना कि तू यहाँ से नहीं जा पाएगा। तो वो जोरो के ऊपर दो बार करता है और वहाँ से भागने लग जाता है फिर से। और उसके बाद हम लोग देखते हैं कि जोरो भी नीचे नीचे उसका पीछा कर रहा है, लेकिन वो जो एरिक है वो एक पेड़ की बहुत मोटी डाल काट देता है जिससे कि जोरो के सामने गिरता है और जोरो भाग नहीं पाता और एरिक बहुत सामने चला जाता है। और उसके बाद वो थोड़ी देर जाने के बाद एक बहुत ही ऊपर की बिल्डिंग से एरिक कूदने वाला था और तभी हम लोग देखते हैं कि कोई लकड़ी से उसके पैर में अटैक करता है और जो एरिक है वो ऊपर से नीचे गिर जाता है और जोरो उसके सामने आ जाता है, मतलब जोरो ने अटैक किया था और अपने तलवार निकाल के उसे कहता है कि मैंने तेरे को कहा था ना कि तू यहाँ से नहीं जा पाएगा, तेरे को समझ में नहीं आता क्या। और उसके बाद हम लोग लूफी को देखते हैं। लूफी का जो कार्ट है वो बहुत ही तेज़ी से नीचे की तरफ जा रहा है और सामने जितने सारे घर आ रहे हैं उसको डिस्ट्रॉय करते हुए वो लोग आगे बढ़ रहे हैं। तो उसके अगले सीन में हम लोग जोरो को देखते हैं। हम लोग देखते हैं कि जोरो नीचे की तरफ देखने के बाद थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट हो जाता है और उसी मौके का फ़ायदा उठा के मिट्टी से धूल उठा के जो एरिक है वो जोरो के आंखों में दे मारता है और कहता है कि अब मैं तुझे मार डालूंगा। उसके अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि लूफी का जो कार्ट है वो लूफी के रिडिकुलस आइडिया के वजह से समुद्र में जाके रुकता है। लूफी, वो ड्रैगन और जो एपिस है वो लोग ही ज़मीन में रहते हैं और बाकी के सारे के सारे मेंबर मतलब सांजी, उसॉप और नामी जाके समुद्र में गिरता है।
और जो वो लोग है वो लोग कहते हैं कि लूफी मैं एक दिन तुम्हें सच में मार डालूंगा। और उतने में ही एक पक्षी उड़ते हुए आता है एपिस के पास और उसे ये खबर देता है कि जोरो बहुत ज़्यादा मुश्किल में है और एपिस ये बात लूफी को कहता है। और ये सुनने के बाद लूफी बहुत ही ज़ोर से चिल्ला के कहता है जोरो, और इतनी ज़ोर से चिल्ला के कहता है कि उस आइलैंड के सारे के सारे लोग सुन पाएंगे। और उसके बाद हम लोग देखते हैं कि लूफी का हाथ स्ट्रेच होकर सीधा जोरो के कंधे पे जाके लगता है और जोरो को पकड़ लेता है। लूफी कहता है कि बिंगो मुझे मिल गया। और जो जोरो है कहता है कि नहीं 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 ऐसा नहीं हो सकता, तुम मुझे ऐसे नहीं खींच सकते, इससे अच्छा तो मैं पैदल चला जाऊँ। और उसके बाद ही हम लोग देखते हैं कि लूफी जोरो को खींचता है और वो पूरी तेज़ी से ऊपर से जाके उसके जो शिप है वहाँ पर जाके रुकता है। तो इससे जोरो को बहुत ज़्यादा चोट लगता है और गुस्सा भी आता है और कहता है कि लूफी एक ना एक दिन मैं ही तेरे को काट डालूंगा। और ये वाला सीन भी पर कट हो जाता है। तो उसके अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि जो गोइंग मैरी है वो उस मिस्ट से बाहर निकलता है और वहाँ पर जो नेवी के लोग है वो एक ऑफिसर को जाके ये खबर देता है कि जो स्ट्रॉ हैट पायरेट का शिप है वो उस मिस्ट से बाहर निकल चुका है। और उसके बाद हम लोग देखते हैं कि उस मरीन के शिप में जो एरिक है वो वापस आ जाता है और कहता है कि लूफी के शिप का पीछा करो। तो वो लोग लूफी के शिप का पीछा करते हैं लेकिन पकड़ नहीं पाते क्योंकि लूफी का जो शिप है वो बहुत ही ज़्यादा छोटा है और बहुत ही ज़्यादा तेज़ है। लेकिन हम लोग देखते हैं कि उन लोगों के शिप के सामने से एक बहुत ही बड़ा वारशिप आ रहा है और ये देखने के बाद सब लोग चौंक जाते हैं, कहते हैं कि ये किसका शिप है। और उसके बाद हम लोगों को दिखाया जाता है कि ये नेवी के एट नंबर के जो कमांडर है उसका बैटल शिप है और उसके साथ वो और भी दो सौ अलग अलग शिप ले आया है और उन अलग अलग शिपों से बहुत सारे लोहे के जो बेरिया है वो समुद्र के नीचे की तरफ जाता है और चारों तरफ से घेर लेता है उन लोग। मतलब स्ट्रॉ हैट पायरेट का बाहर से निकालना नामुमकिन है, मतलब चारों तरफ से घेर लिया है। और वो कहता है कि अभी तो ये ड्रैगन मेरा है, अभी वहाँ पर कुछ वार्निंग शॉट भेजो। और वहाँ पर वो लोग कैनन से फायर करते हैं स्ट्रॉ हैट पायरेट के क्रू के ऊपर। और लूफी ये देखने के बाद बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है और कहता है कि अभी तो मज़ा आने वाला है और इसके अगले एपिसोड में बहुत ही तगड़ी फाइट होने वाला है। और ये वाला एपिसोड यहीं पर ख़त्म हो जाता है। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।